हेलो एवरिवन हमें 10 3x का जो फॉर्मूला होता है उसे डिरेट करोंगी यह कहां से आया 10 3x is equal to क्या होता है 3 10x minus 10 qx upon 1 minus 3 10 x का फॉर्मूला होता है यह तो 10 3x का फॉर्मूला होता है बट मैं बताउंगी इसे जैसे अब 10 3x है तो 10 3x को ऐसे लिख सकते है 10 2x plus x एंगल में है तो 2x plus x फी 3x हो जाएगा और 10 2x plus 3x 10a plus b जो हमने बता है अभी पीछे 10x plus 10x plus y के फॉर्म में तो 10x plus y का जो आपने देखा है फॉर्मूला यह तो 10 2x का हो गया और हमने जो अभी पीछे पढ़ा था कि 10x plus y तो 10x plus y का जो फॉर्मूला है 10x plus 10y अपन 1-10x 10x into 10y तो 10x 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 के जगा पर 2x 10x और 10y तो 10x into 10y हो गया अब नेक्स्ट अगर हम लोग करें यह 10 2x तो 10 2x का फॉर्मूला 10 2x का फॉर्मूला जो हमने यह पर पढ़ा था है इस फॉर्म में तोर सकते हैं 10 2x को 2 10x अपन 1-10²x तो इस फॉर्म में हम इसे तोर देते हैं 10 2x को क्या है 2 10x अपन 1-10²x अब प्लस यह 10x है 10x अपन यह जो दिया हुआ है इसे मैं लिख देती हूं 1-10²x तो 10 2x को भी फिर से हम लोग इस फॉर्म में तोर देते हैं 10 के फॉर्म में यहां से मैं फिर से इसे solve करते हूं अब चलिए अब क्या है इसे तो calculate हम लोग कर लेते हैं multiply जो करना है जो भी काम करना है इसे कर लेती हूं पन में और अपन में क्या हो जाएगा यह 1-10²x 1-10²x और यह में बट्टा है इसे में से कर लोग अपन is equal to और इसका multiply यहां हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा इसको solve कर लेता है बस 1-10²x to 10²x यह 10x into 10x to 10²x और बाई में क्या है 1-10²x okay अब क्या देख रहा है यह पूरे से यह whole cancel हो जाएगा तो उपर में क्या बचाएगा to 10x plus यह इसे multiply हो जाएगा to 10x minus 10x और 10²x तो 10³x upon यह क्या है नीचे क्या हो जाएगा माइनस 310²x इस फर्म ऐसे हो गया तो अब मैं total को पूरे करके यहां पर मैं next slide में लिख देती हूँ next slide में यहां पर यह आ जाएगा क्या यह हमने क्या देखा यह तो 10 3x है 10 3x एकल क्या है 2 10x plus 10x तो 3 10x हो जाएगा 3 10x और minus 10³x minus 10³x upon नीचे क्या दिया था 1 minus 3 10²x तो अब क्या हो गया है 10 3x का फॉर्मूला 10 3x equal to 3 10x minus 10³x upon 1 minus 3 10²x तो अब क्या देख रहा है जैसे आगे बढ़ रहा है तो पीछे का जो भी फॉर्मूला है उसके यूज से हम लोग आगे का फॉर्मूला find कर लेते हैं वो find out हो जा रहा है तो it is important कि हम पीछे का जो फॉर्मूला है उसे हम लोग अच्छे से याद कर लें प्रस अपने sin2x, cos2x10, 3x के सारे formula अपने find कर लिया है तो अब next एक में बहुत important formula है उसे मैं derive करने वाली हूँ जैसे यह step से cosx plus cosy given है आपको तो मैं एक लिख देती हूँ इसे आपको sub find करके मैं बता दूँए इसका formula होता है 2 cos x plus y by 2 into cos x minus y by 2 ओके आप किसी किसी आप confused मत हुए है क्योंकि कहीं कहीं बुक में यह cos x plus y की जगह पर आपको क्या दे सकता है cos c plus cos d ऐसे भी लिखा हुआ किसी बुक में मिलता है और यह किसी बुक में आपको मिल जाएगा cos a plus cos b तो यह कुछ भी हो सकता है यह change हो सकता है इसलिए आपको बस formula को mind में रखना है कि इसके जगह पर angle के जगह पर कोई भी angle दे सकता ठिटा 5 c d a b x y z u b कुछ भी हो सकता है बस आपको यह concept रखना है कि होता क्या है c d formula हो इसको c d formula भी बोलते हैं क्योंकि किसी बुक में जातर बुक में c d करके मिलता है बट आपको बुक में ncati की बुक में x y करके दिया हुआ है तो इसे cos x plus cos y को 2 cos x plus y by 2 cos x minus y by 2 यह इसका formula होता है बट यह formula आया कहां से इसके लिए मैं आपको बताना चाहूंगी जैसे कि मैं यहां से आपको लिखती हूँ हमनों क्या जानते है we know that जैसे पीछे का formula हमने पढ़ा है कि cos x plus y इस cos x plus y को हमनों क्या लिखते है cos a into cos b plus किसमें चैनल जोता है minus में into sin x into sin y मतब यह भी मैं तब भी बोल देती हूँ क्योंकि हमने होगा सही बता था तो यह xy है तो sin x into sin y यह हो गया क्या equation 1 next next मैं बताती हूँ कि इसका minus form में cos x minus y इसको क्या लिख सकते है cos a into cos b और minus किसमें चैनल जोता है cos वाले में plus sin x into sin y यह equation क्या हो गया 2 अब क्या करना है आपको बोथ equation equation 1 और 2 को सबसे पहले add करना है equation 1 and equation 2 को add किजिए तो दोनों को add करेंगे तो क्या हो जाएगा cos x plus y plus cos x minus y तो दोनों को add कर रहे है तो इधर भी add होगा तो add करने से क्या देख रहे है प्लस मैंने सब्लाग कैंसल हो जाएगा तो क्या हो जाएगा cos x into cos y plus cos x into cos y इसमिस double है दो बार cos x into cos y है तो इसको मैं direct लिख देती हूँ यह आपर इतना तो समझे जाएगे 2 cos x into cos y ऐसे करके इसे लिख सकते हैं तो इसे आप क्या मालो equation 3 अब next क्या करेंगे अब next 1 minus equation 1 minus equation 2 कर देंगे equation 1 minus 2 1 minus 2 होगा तो LHS में view ही हो जाएगा क्या cos x plus y minus cos x minus y okay minus हो रहा है तो minus हो रहा है तो क्या हो जाएगा अब यहाँ minus होने से क्या हो जाता है change तो आप इसे आप minus करके क्या link दोगे यह cos वाले जो term है वो cancel हो जाएगे और यह मतलब यहाँ sin क्या हो जाएगा minus यहाँ minus तो plus minus cancel minus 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 2 तो क्या हो जाएगा minus 2 sin x रख में करके आप देख लिए ना into sin y sin y ऐसे देगा it gives equation number 4 तो यह equation 3 और equation 4 हो गया अब next क्या होगा further suppose then मैं next slide पर जा रही है अब अपने पास क्या है sin similarly जैसे cos का किया है उसे sin का भी sin x plus y sin x plus y क्या तोट सकते हैं हम लोग इसका फर्मूला sin x into sin x into cos y plus इसमें कोई चेंजिंग नहीं होता है और cos x into sin y इस वन इस equation number 5 यह क्या हो जाएगा sin x into cos y और minus यह तो minus next cos x into sin y इस वन इस equation number 6 similarly जैसे वहां हमने cos के साथ किया है यह हम sin के साथ में सेम करेंगे equation 5 plus equation 6 add कर देंगे दोनों को दोनों add करने से क्या हो जाएगा sin x plus y plus sin x minus y यह आई जिस में क्या हो जाएगा plus करने से plus minus जो है cancel हो जाएगा तो यह होगा यह सेम चीज़े तो क्या देदेगा यह 2 plus y it is equation number 7 next equation 5 minus equation 6 minus कर देंगे तो minus करने से क्या देदेगा sin sin x plus y minus sin x minus y यह यह minus हो जाएगा फिर similarly अब minus करने से क्या हो जाएगा आपका यह minus plus यह minus से यह cancel हो जाएगा और यह plus plus तो यह क्या देदेगा 2 cos x into sin y is equation number 8 यहां तक तो आप देखिए cos और sin दोनों के तर्में आपने हाँ तक देखिया अब मुझे क्या करना है कि let अब मैं यहां से next अलग color change कर देती हूँ तो जाएगा अच्छा रहे let अब हम माल लिए x plus y is equal to x plus y को हम लोग माल लेते है ठीटा okay and next x minus जो एंगल है कि दो एंगल देख रहे हैं एक x plus y एक x minus y और ज्यादा लेंदी हो रहा है यह भी दो रूत एक equation के काम कर रहा है तो आप क्या कर लो इस दोनों से अगर x की value अगर find करना चाहे तो क्या कर लेंगे यह तो ऐसे ही find हो जाएगा ना x की value तो x यहां पर क्या हो जाता है मेरा अगर मैंने ऐसे कर लिया कि x plus y is equal to theta and x minus y is equal to 5 तो क्या करने है यह अगर cancel हो जाएगा तो this one is 2x is equal to theta plus 5 therefore x is equal to what? तो x is equal to theta plus 5 upon 2 यहां से आपने x की value ऐसे find कर लिया और फिर अगर ऐसे कर गोगे एक बार minus कर दो कि x plus y is equal to theta and x minus y is equal to 5 दोनों को minus करना है तो minus यह plus हो जाएगा यह minus तो क्या cancel हो जाएगा और यहां से 2y y is equal to क्या हो जाएगा? theta minus 5 it means y is equal to theta minus 5 upon 2 तो यहां से आपने क्या देखा? x की value, x की value हमने find कर लिया and y is equal to x and y की value हमने यहां से find कर रखा x a और y यह अब मैं क्या तरहूंगी? x और y की value यह जो x और y हमने find करा है तो यह सारे की value सबसे पहले तो मैं यहां put करूंगी equation number 3 में क्या हमने add करके यह पाया था और subtract करके यह पाया था equation 3 और 4 equation 3 and 4 में और next sign वाले हमने क्या पाया था? 7 and 8 इस x और y की value 3, 4 और 7, 8 में हम put करेंगे तो आप देखो अगर put करने के बाद यहां मैं, यहां पर अगर मैं put कर तो 3 में क्या देदेगा, अगर 3 में मैं put कर रहे हो तो यही देगा न, cos x plus y, तो x plus y x plus y की value क्या हो जाएगी? theta plus cos x minus y की value क्या हो जाएगी? 5 is equal to क्या देदेगा आपको 2 cos x x की value हमने क्या find कर रखी है? theta plus 5 upon 2 एक क्या हो जाएगा? theta plus 5 upon 2 इसे ब्रैकेट उटा दूए into cos, यह थिरी में cos y, y की value क्या है? theta minus 5 upon 2 ठीक है? यहां से हमें यह find हो गया है, equation 3 से और फिर similarly, इसमें मैं put करूंगी तो फिर यह कुछ इसी तर देगा, cos, theta minus cos, phi, is equal to, यह क्या होगा? minus है, इसमें put हो रहा है, तो minus 2 sin, फिर x, तो x की value क्या है? theta plus 5 upon 2, फिर into, यहां पर मैंने put कर रहा है, sin, sin, y, sin, y, y की value क्या है? theta minus 5 upon 2, तो इस तर से यह, यह भी क्या है? आपको फॉर्मूला निकला है, तो यह फॉर्मूला को हम लोग फिर सेम इसी तर आप देख रहे हैं, इसी तर निकला है, cos वाले में, theta, x, y के जगा पर theta है, तो यह इस तर से find हुआ है, अब मैं इसको replace कर दूँगी, theta को x से, और phi को y से replace कर दूँगी, तो same, same यही फॉर्मूला तो आपको मिल जाएगा, तो यहां पर देखा, आपने ऐसे मिला, और next, जब आप यहां put करेंगे, x और y की value किसमें 7 और 8 में, तो आपको क्या मिल जाएगा, यहां पर यहां पर लिख देती हूँ, यहां पर आपको मिल जाएगा, sin, theta, plus sin phi, is equal to 2 sin, x, x के जाएपर क्या है, मैं यहां दिखा देती हूँ, यहां पर यही ने, 2 sin x into cos नहीं, x के जाएपर x के जाएपर y के जाएपर y के जाएपर y की value कर देती हूँ, 2 sin theta plus phi upon 2 into cos theta minus phi upon 2, एक यह मुझे मिल जाएगा, और next जो है, sin theta minus वाला है, तो उस minus के पॉर्म मिल जाएगा, तो इसमें आप क्या देख रहे हैं, यह मिल जाएगा आपको sin, theta minus sin phi, यहां, यहां से देखिए, equation 8 में, x plus y theta और x minus y phi, तो sin theta minus sin phi is equal to 2 cos x into sin y, तो यहां पर क्या हो जाएगा, 2 cos x, तो x के जाएपर क्या हो जाएगा, theta plus phi upon 2 into sin, theta minus phi upon 2, यहीं आपको मिल जाएगे, इस टाइप से, अब क्या आप देख रहे हैं कि theta और phi ideal values है, तो इसको हमनों क्या replace, theta को replace कर सकते हैं, theta replace होकर theta को हम x replace कर सकते हैं, और phi को replace करके हमनों y कर सकते हैं, तो ऐसे ही जब हमनों करेंगे, तब आप देखोगे कि आपको क्या value मिल जाएगा, फिर similarly जो आपने पढ़ा है वही मिल जाएगा, cos x plus cos y, कि आप यहाँ देख लो, theta के जगा पर x रख रहे हूं और phi के जगा पर y रखूँगी, तो फिर similarly यहीं चीज़तों सब कुछ मिल जाएगा, यहीं बहला, जहां से मैंने start किया था, तो वहीं आपको क्या मिल जाएगा, मैं इसे यहाँ पर लिखती हूं, मिल जाएगा, cos x plus cos y, theta को replace कर रहे हूं, cos x plus cos y is equal to, तो आपको मिल जाएगा, cos 2 cos x plus y by 2 into cos x minus y by 2, इसे के जाएगा, इसे के जाएगा पर कहीं कि यहाँ सीदी भी देखने को मिल सकता है, cos c plus cos d, 2 cos c plus d by 2 into cos c minus d by 2, यह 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 भी भी मिल सकता है, तो यह एक फॉर्मूला आपको यह हूँआ, मैं एक दर केसे आपको बता दी हूँ, लेकिन मेन फॉर्मूला आपको जो याद रखना है, यह वाली, जो important है, वो सब मैं आपको लिख रहे हूं, फिर कहाँ जाएगा, सब उसे सारे जगह पर मैं replace कर रहे हूं, ठीटा के जगह पर, ठीटा और फाई के जगह पर तो, यह क्या हो जाएगा, कैसे आपको इसको mind में रखना है, क्योंकि यह cos है, cos के बीच में, दोनो cos वाला है, बीच में minus है, तो यह दोनो sin में आया है, और यह cos से बीच में plus है, तो दोनो उपर cos वाला आया है, तो मैं इसको भी बता देती हूं, अब next है, sin, sin x plus sin y is equal to 2 sin x plus y upon 2 or into cos x plus y upon 2 sin x plus y by 2 into em minus, हुगा, sorry, into cos x minus y upon 2, next है, sin x minus sin y, इसका क्या फर्मूला होगा, तो 2 cos x plus y upon 2 into sin x minus y upon 2, ओके, तो यह आपने देखा, कि यह सारे फॉर्मूला जो है, यह cos x plus cos y cos x minus cos y sin x plus sin y sin x minus sin y, यह सारे का यह बहुत ही important, बहुत ही important यह formula आया है, तो इसे आप याद जरू कर लेंगे, और मैं आपको बताती हूँ कि इसको याद करने के लिए, कैसे आप देखिए कहां पर sin आ रहा है, कहां पर cos आ रहा है, बहुत confusion है, किसी में sin आ रहा है, किसी में cos आ रहा है, कोई दोनों ही sin आ जा जा रहा है, तो it's simple, कि इसके लिए आपने यह formula पढ़ा है, पीछे आपने पढ़ा है कि cos x plus cos y, ठीक है, इसको आपने क्या पढ़ा है, cos x into cos y, okay, and minus, जब plus होता है तो यह minus होता है, minus sin x into sin y, okay, अपने यह पढ़ा, और अभी जो मैंने आपको बताया है, वो बताया है कि cos x plus cos y, यही ने मैंने बताया है, cos x plus cos y, इसको क्या लिख सकते हैं, इसको, इसको हम लोग लिख लेंगे, 2, 2 cos x plus y, 2 cos x plus y upon 2, यह क्या है, एंगल में हो रहाएगा, into cos x minus y upon 2, ऐसे, तो, अब क्या, और हाँ, मैं एक और next बता देती हूँ, यह मैंने बताया, इसका, अब मैं बता रही हूँ, cos x minus y की, ठीक है, अगर ऐसा हो तो, इसको हम लोग कैसे लिख दे थे, cos x into cos y, और यह minus से तो किसमें चीज़ होता था, प्लस में, अब क्या हो जाएगा, sin x into sin y, ठीक है, और अभी जो मैंने पढ़ा है कि, cos x minus cos y is equal to, क्या हो जाएगा, यह भी होने पढ़ा है, minus 2, sin x plus y by 2, minus 2, sin x plus y by 2 into sin x minus y by 2, यही पढ़ा है न, sin x plus y by 2 into sin x minus y by 2, इससे आप क्या रिलेच कर पाऊगे, तो अब देखिए, जो e plus वला है, यह plus वला है, यह पलस वला है, तो इसमें अब, यह plus वला में इस step से आता है, ठीक है, और جब यह plus वला है, cos x plus cos y, तो इसमें दोनों cos हुआ के दोनों sin, तो आप बहुत आंख बंद करके, जो plus वला first की तरह काम करेगा, plus वला first की तरह भी हैप करेगा और यह minus वला जो है यह second की तरह भी हैप करेगा plus था cos x plus y plus वाला first क्या जाता है cos x into cos y similarly यह plus वला जो काम करेगा cos x plus cos y इसमें भी याद रखना है कि अचा उसमें सबसे पहले क्या होता था तो इसमें भी दोनों कॉस ही आ जाता था पहले, तो इसमें भी दोनों कॉस ही आ जाएगा, तो क्या करना है, 2 कॉस, x plus y by 2 into cos x minus y, इसमें सोचना है कि अफसाना है क्या है, कि अगर यह आपको याद है, तो बस आपको याद यही रखना है, कि प्लस वाला ओपरेट होगा, फस्ट की तरह, और माइनस वाला ओपरेट होगा, सेकेंड की तरह, यह दोनों इस तरिग्ये सोजागा, तो अगर यह आप माइन में है तो आप बैठा लेंगे, अगर यह वाला याद है, तो cos x plus y में क्या होता है, पहले cos x into cos y आ जाता है, तो अचा यह प्लस वाला है, cos x plus cos, यह भी क्या है, इसमें दोनों जो होगा, cos में ही होगा, तो 2 cos x plus y by 2 into cos x minus y by 2 हो जाता है, ऐसे आप रिलेट कर लोगे, तो याद रहेगा, अब अगर माइनस वाला है, तो क्या करेंगे, cos x minus cos y में क्या होता था, माइनस वाला है, cos x minus y, और इसके बारे में मैं भूल चुकिए, उसको लिखना है, cos x minus cos y, तो कैसे लिखूँ, तो मैं सोचूँगा, अचा है, यह minus वाला है, तो किस की तरद काम करेंगा, cos x minus cos y की तरह, तो यह minus किस की तरद भी एप करता है, second वाले की तरह, second जासा होता है, वहीं दोनों side हो जाता है, इसके लिखने second क्या है, second में दोनों side है, तो means, अच्छा, यह cos x दोनों है, तो दोनों, इसमें क्या होगा, sin हो जाएगा, तो यह दोनों side की तरद काम करेंगा, तो कैसे हो जाएगा, तो आपने यह पे cos x into cos हो जाएगा, और 2 sin x plus y y 2 into sin x minus y y 2, ठीक है, तो यह आपको धियान रखना पड़ेगा, कि यह plus है, तो प्लस वाला है, तो first की तरह यहां पर आ जाएगा, और minus वाला है, तो second की तरह यहां पर आ जाएगा, तो इसी तरह हम लोग यहां पर, यह formula को याद करने का है, जो process, वो मैंने आपको बता दिया है, और next जो है आपका, जैसे कि आप देख लिजे, यह sin वाला है, तो sin का भी आप, वैसे ही operate कर सकते हैं, sin का भी, जैसे कि आप देख लिजे, मैं यहां पर जैसे बताती हूँ, sin को मैं लोग क्या लिएते हैं, sin x plus y, यह क्या होता था, sin a into, sin x into cos y plus cos x into sin y, और अभी जो आपने परहा है, sin x plus sin y, sin x plus sin y परहा है, तो इसे आपने कैसे परहा है, 2 sin x plus y upon 2, और into cos x minus y upon 2, यहां पर भी आपका यह set हो रहा है, sin or cos, sin or cos, it means, यह plus वाला है, plus वाला है, तो यह first की तरह operate हो जागा, first की तरह, first में क्या है, sin or cos है, तो यह sin x plus y है, तो इसमें भी क्या हो, जागा sin एक आएगा, और एक cos आएगा, तो ऐसे आप माहिन में करके, ऐसे याद कर सकते हैं, और next का देख लेते हैं, यह operate हो रहे है, sin x minus y, तो sin x minus 4 हम लोग कैसे लिखते हैं, sin a into cos b minus cos a into sin b, और अभी जो हमने पढ़ा है, sin x minus sin y, हम लोग दोनों को relate करके, याद करने की यह ऐसे, ऐसे आपको बता रहे हैं, ताकि आप कभी भूल जो कि किसमे cos आता है, किसमे sign आएगा, कब sign cos, तो ऐसे आप रिलेट कर सकते हो, बस आपको याद रखना कि, यह plus वाला जो है, plus वाला first की तरह work करेगा, और minus वाला जो है, वो second की तरह work करेगा, minus आगया, तो यहाँ पर जो second वाला है, वैसे या plus है, वैसे वैसे वाला, तो यह sin x minus y है, तो sin x minus y को हमें क्या लिखते हैं, 2 cos x plus y by 2 into sin x minus y by 2, देको मिल गया, यह minus वाला है, तो किस की तरह काम करेगा, second की तरह, यह minus वाला second की तरह करेगा, मतलब, cos और sin हैगा, तो देको, cos और sin है, 2 cos x plus y by 2 into sin x minus y by 2, यह काम तो खुद से कना, x plus y by 2, वाल, x minus y by 2, बस एक extra चीज में आपको क्या याद रखना है, कि cos में यदि minus वाला हो, तो एक extra minus बाहर में लग जाता है, बटे, sin में, sin में ऐसा कुछ होता नहीं है, sin में बस second की तरह जैसे है, वो इसे operate कर देना है, तो इस तरीके से अगर आप याद रखेंगे, तो यह formula आपको अच्छे तरीके से याद हो जाएगा, बस में नहीं कि यह वाला formula सब जो है, sin x plus y, cos x minus y, sin x plus y, sin x minus y, इसे आप किसी भी कीमत पर याद कर लें, तकि उससे rate करके आप फिर आगे का सब कुछ याद कर सकते हैं, till then, thank you very much, मैं next video में और भी कुछ formula होंगे, या question answer होंगे, मैं वो लेकर आऊंगी, thank you.